अस्लाम ग्वाइकाम दोस्तो weup कम टो यकोब टेक्निकाल ट्रेक्स नो को दोस्तो आप तेख सकते हैं कि आज इंटर्ञेट का टील कर रहा है इस पॉल को जो पेप फीट करना है धंब झुएरomination 2?. यहां पर यह देख सकते हैं कि जोएंट किया हुआ है यहां पर जोने पारें लगाने के लिए रसे लगाते हैं चेक करें यह चेक करें लाइट बीम टरनेशन टू लगी हुई है उपर अब इसको हमने सीधा करना है यहां पर उपर भी तारें बंदी हुई है यह चेक करें और इसके साथ जो हम डिवाइस लगाएंगे वो आपको चेक करवाता हूँ यह दूपर जोट लगाएंगे लिवाइस है चेक करें यह टैंड एफ थ्री है और इसकी जबर्दरस रेंज होती है गए अगर आप घार में इंटर नेट लगवाना चाहते हैं तो आपके लिए यह रिकॉर्मेंट होंगी एक जो आपको यह नजर आ रही हैं यह प्डाल कर लाइट बीम जनरेशन टू और इसके साथ जो है ना ये वैर लगनी है कैट सिक्स ये तार पड़ी है और ये टेंडा एफ-3 लगा था और किसी भी जगा पर आप इंटरनेट लेना चाहते हैं तो ये आपको जरुबात पड़ेंगी चीजे जरनेशन टू लाइट बीम और एफ-3 और कैट-6 तार और आपके साथ में जो भी आई-एस-पी हो इंटरनेट देने वाला आप उससे कनेक्शन ले सकते हैं काफी भाईयों की जो है ना कमेंट्स आ रहे होते हैं कि यार ये बताएं कि इस डिवाइस में सिम डलती है कि सिम नहीं डलती भाई मैं आपको बता दूं कि ये जो डिवाइस है ना ये सिम वाली कोई डिवाइस नहीं है ये ये देख सकते हैं ये और ये टेंडर एफ-3 इस तो यह आप उन से कनेक्ट होंगे तो आपको इंटरनेट मिलेगा अगर आप ऐसे लेते हैं कोई भी आपके शहर में कोई ISP नहीं है इंटरनेट देने वाला तो यह आपके काम की डिवाई से नहीं है ठीक है अगर आपके शहर में कोई ISP है इंटरनेट देने माला तो आपके काम किया है आप ले सकते हैं पचीस से तीस किलो मीटर तक आप इंटरनेट चला सकते हैं वैसे यह लाइट वीम जरनेशन टू है यह 10 से 15 किलो मीटर के लिए होती है जबर्दस काम करती है अगर आप किसी भाई को भी इंटरनेट लगवाना ह या इसकी इंटरनेट की कोई मौलमात लेनी हो तो डिस्क्रैप्शन में नमबर दिया गया है इस पे आप राप्ता कर सकते हैं किसी भी हवाले से हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारा चैनल सब्क्रैब करें और बेल आइकान को प्रेस करें न्यू लेटस्ट वीडियो आने के लिए खुदा आफिस